यूट्यूबर elvish yadav की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। एल्विश पर सांप के जहर की सप्लाई का आरोप लगा है। बीते दिन पूछताछ में एल्विश ने कबूल किया कि वो सांप जहर मामले में लिप्त आरोपियों से पहले भी मिल चुके हैं। एल्विश पर एनडीपीएस एक्ट के तहत कई गंभीर धाराएं लगाई गई हैं। फिलहाल यूट्यूबर न्यायिक हिरासत में है। इससे उनके परिवार पर गहरा असर पड़ा है। आज तक के एक्सक्लूसिव बातचीत में एल्विश की मां सुषमा यादव और पिता राम अवतार ने बेटे पर लगे सभी आरोपों को खारिज किया। बेटे एल्विश का पक्ष लेते हुए माता-पिता ने अपना दर्द बयान किया है। उन्होंने गुहार लगाई है कि उनके बेटे के बारे में कोई खबर ना चलाए। पेरेंट्स ने बताया कि वो कल ही एल्विश से मिलकर आए हैं। उन्होंने कोई गुनाह नहीं कबूल किया है। एनजीओ वाले उसे फंसा रहे हैं। एल्विश के नाम का गलत फायदा उठाया जा रहा है। मां ने कहा, मेरे बेटे ने ना कोई गलत काम किया है और ना कभी करेगा। जो वीडियो चलाई जा रही है वो अलग-अलग लोकेशन की है। वो कभी ऐसी पार्टियों में नहीं गया है। बच्चे का नाम है, हाइप है, इसीलिए एनजीओ वाले उसे जानबूझकर फंसा रहे हैं। ऐसे ही जिंदगी चलती रहेगी क्या हमारी? मेरा बेटा निर्दोष है, बिल्कुल साफ सुथरा लड़का है, उसने कोई भी गलत काम नहीं किया है। इसी के साथ पिता ने भी elvish yadav को बेकसूर ठहराते हुए कहा, मैं चाहता हूँ हमारी बात सुनी जाए, हमें अपनी बात कहने का पूरा हक है। मैं हजार जन्म लूं तो भी मुझे ऐसा ही बेटा चाहिए। इस पर मुझे फक्र है। वो बिल्कुल निर्दोष है। वो इन जहरीले सांपों वाले केस से कोसों दूर है। जब से वो बिग बॉस जीता है लोग उसके पीछे पड़ गए हैं। मैं उससे कल मिलकर आया हूँ। मैं खुद सामान लेकर गया हूँ। उसने कोई कबूल नहीं किया है। हमें नहीं पता क्यों फंसाया जा रहा है। एल्विश पर लगे इल्जामों से माता-पिता दोनों ही बातचीत के दौरान भड़क गए। उन्होंने हर आरोप को सिरे से खारिज कर दिया। वहीं बाकी मीडिया संस्थाओं से बातचीत में एल्विश के माता-पिता ने रोते हुए बताया कि उनका बेटा जेल में भूखा प्यासा है। तीन दिन से हमने कुछ नहीं खाया है। वो एक हंसने खेलने वाला बच्चा है, हमेशा खुश रहने की सलाह देता है। उसे फंसाया जा रहा है। उससे मिलने के लिए कितने लोग घर के बाहर खड़े रहते हैं। हमने पहले इसे सीरियसली नहीं लिया था क्योंकि हमें पता है हमारे बेटे ने कुछ नहीं किया है। यूट्यूबर के पेरेंट्स ने अपने बेटे को निर्दोष बताया है। उन्होंने बेटे की कमाई और लाइफस्टाइल पर बात की। एल्विश के पिता ने कहा, उनके बेटे के पास कोई लग्जरी गाड़ियां नहीं है। ये सभी गाड़ियां उसने लोन पर ले रखी है। एल्विश के पिता ने बताया कि उसके पास बस दो गाड़ियां हैं, फॉर्च्यूनर और वैगनआर। एल्विश के नाम कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है। उनके पास जमीन के बदले मिला हुआ प्लॉट है। एल्विश वीडियो के लिए दोस्तों की गाड़ियां हायर करता है। बिग बॉस जीतने के बाद एल्विश ने कपड़े का काम किया है, जैकेट बेची, यूट्यूब वीडियो से वो पैसे कमाता है। इसके बाद जब एल्विश के पेरेंट्स से उनकी यूट्यूब कमाई पूछी गई तो वो चुप हो गए। फिर माँ बोली, जब एल्विश आपके पास आए तो आप पूछ लेना कमाई के बारे में। कोई कुछ भी बोले हम यही कहेंगे हमारा लड़का बिल्कुल बेकसूर है। अगर वो लग्जरी लाइफस्टाइल जीता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो अपराधी है। फिलहाल एल्विश के माता पिता के इंटरव्यू पर आपका क्या कहना है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।
ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।